बारसा में उपखंड अधिकारी पुष्पा कंवर सिसोदिया व पूर्व सरपंच के सानिध्य में हरियाला मारवाड़ अभियान के तहत पौधारोपण किया। पाली मारवाड़ जंक्शन निकटवर्ती ग्राम बारसा में उपखंड अधिकारी पुष्पा कंवर सिसोदिया व पूर्व सरपंच हनीफ खान के सानिध्य में हरियाला मारवाड़ अभियान के तहत पौधारोपण किया गया। इस मौके पर आयोजित कार्यक्रम में उपखंड अधिकारी पुष्पा कंवर सिसोदिया ने कहा कि वृक्ष धरती का श्रृंगार है, जिनके बगैर प्रकृति की सुंदरता की कल्पना नहीं की जा सकती है। उन्होंने उपस्थित ग्रामीणों व सरकारी कर्मचारियों को अधिक से अधिक पौधारोपण कर उनकी नियमित देखभाल व सुरक्षा करने का संकल्प दिलाया। पौधारोपण कार्यक्रम के संरक्षक पूर्व सरपंच हनीफ खान ने कहा कि पेड़ पौधे पर्यावरण का संतुलन बनाए रखने के लिए अति आवश्यक है। पेड़ पौधों के बगैर मनुष्य जाति की कल्पना करना असंभव है। विद्यालय के प्रधानाचार्य दोलाराम मेघवाल ने बताया कि पूर्व सरपंच हनीफ खान द्वारा विद्यालय के खेल मैदान में 111 वृक्ष लगाने का लक्ष्य लेकर खेल मैदान के साथ गांव को भी हरा भरने का संकल्प लिया है। मेघवाल ने वृक्षों की देखभाल करने व उन्हें जिंदा रखने में सहयोग का विश्वास दिखाया। कार्यक्रम में पूर्व सरपंच जुबेदा बानो के परिवारजनों द्वारा अतिथियों का साल, साफा व माला पहनाकर स्वागत अभिनंदन किया गया। इस मौके पर खारची गांव के पूर्व सरपंच व समाजसेवी लक्ष्मी नारायण तंवर, जाडन के पूर्व सरपंच नारायण सिंह जाडन, समाजसेवी महेंद्र गर्ग, मोहम्मद अनीश पठान, गफूर खान, अब्दुल सत्तार, मोहम्मद निसार, एएनएम शीला चौहान, भीमाराम चौहान, पंकज पनवार, अशोक कुमार, शारीरिक शिक्षक नंद किशोर चौहान, मोहनलाल जाट, ओम प्रकाश चौधरी, मनोज जोशी, श्रीमती सोनल जोशी, हुरमा, हेमलता नाथ, मंजू सेन, बाबूलाल चौकीदार, दिलीप मालवीय, खुमाराम, मोहनलाल चौधरी, राजेंद्र सिंह गुर्जर, पेमाराम चौधरी, जालाराम जाट, मोहनलाल मेघवाल, दला राम लोहार सहित ग्रामवासी उपस्थित थे।